अस्सलाम वालेकुम Thai Lottery Shahid bhai मैं आप भाइयों को welcome कहता हूँ। आज की इस वीडियो में आप भाइयों को सिंगल डिजिट का भी फार्मूला दिखाऊंगा और उसके बाद आप भाइयों को दो रूटीनें दिखाऊंगा जिसमें डायरेक्ट ही 3 अप का सेट चल रहा है। तो रूटीन बहुत अच्छी है, वीडियो को अभी से लाइक भी कर लें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी ज़रूर कर लें। अब इसमें कैसे सिंगल डिजिट अपना चल रहा है वो भी आप भाइयों को बताऊँगा, कैसे इसमें सिक्स टू सिक्स का सेट पास हुआ है 3 अप का वो भी आगे चल के आप भाइयों को दिखाऊँगा सिंगल सेट वाला फार्मूला। लेकिन उससे पहले वीडियो को आप भाइयों ने लाइक ज़रूर कर लेना है। तो अपना ये फार्मूला चल रहा है नाइन सेवन नाइन के बाद हमने इसको मल्टीप्लाई करना है डबल टू डबल फोर, ये इसका कोड है, बराबर हमने इसको चार बराबर यानी फोर बराबर करने हैं, एक दो तीन चार, यानी फोर बराबर करने पे चार बराबर करने पे दो डिजिट पहले वाले छोड़ देने हैं, टू एंड ज़ीरो इसको हमने छोड़ देना है, टू एंड सिफर को। जो थर्ड अपना कैलकुलेटर में डिजिट है सिक्स का, ये अपना सिंगल अपने पास ये डिजिट होता है सिक्स का। तो आगे जो सेट आता है वो सेट आता है सिफर सिक्स थ्री का 3 अप सेट आता है। तो यहाँ पे जो सिंगल अपना डिजिट है वो सिक्स का सिंगल डिजिट अपना पास हो गया और ये अपना मिडल डिजिट में लग जाता है। इसी तरीके के साथ इसमें सिंगल एक ही डिजिट होता है जो अपना 3 अप में लगता ही आ रहा है, सिंगल डिजिट का फार्मूला है। फिर आगे चल के मैं आप भाइयों को 3 अप डायरेक्ट सेट वाले भी फार्मूला दिखाऊंगा जिसमें डायरेक्ट ही 3 अप का सेट पास हो रहा है। तो चैनल को ज़रूर आप भाइयों ने सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को भी लाइक लाजमी कर लेना है। उसके बाद सिफर सिक्स थ्री मल्टीप्लाई इसको करना है, डबल टू डबल फोर ये इसका कोड है, बराबर हमने इसको चार बराबर करने हैं यानी फोर बराबर करने हैं, one two three and four. Four बराबर करने पे दो डिजिट पहले वाले छोड़ देने हैं। कैलकुलेटर में तो जो अपना थर्ड डिजिट है वो यहाँ पे थ्री का डिजिट है, जहाँ पे पहले सिक्स का डिजिट था, अब वहाँ पे सिंगल जो डिजिट है वो सिंगल डिजिट है थ्री का। आगे जो अपना 3 अप का सेट आता है वो सेट आता है थ्री नाइन फाइव का 3 अप सेट आता है। तो यहाँ पे जो सिंगल डिजिट है वो थ्री का सिंगल डिजिट पास हो जाता है दूसरे ड्रा पे, यानी सेकंड ड्रा पे अपना थ्री का जो डिजिट है ये ओपन डिजिट में लग जाता है। इसी हिसाब से ये अपना फार्मूला चल रहा है। फार्मूला अच्छा लगे Shahid bhai का तो वीडियो को भी लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी ज़रूर कर लें। थ्री नाइन फाइव हमने इसको मल्टीप्लाई करना है, डबल टू डबल फोर कोड है, बराबर इसको फोर बराबर यानी चार बराबर करने हैं, एक दो तीन चार। तो फोर बराबर यानी चार बराबर करने पे दो डिजिट पहले वाले छोड़ देने हैं। यहाँ पे जो तीसरा डिजिट है यहाँ पे सिक्स का डिजिट है, ये हमने सीधे लिख लेना है। यहाँ पे सिंगल डिजिट था सिक्स का। आगे जो अपना सेट आता है वो आता है सिक्स सिफर थ्री का 3 अप सेट आता है। तो यहाँ पे तीसरे ड्रा पे यानी थर्ड ड्रा पे यहाँ पे सिक्स का जो डिजिट है ये अपना ओपन डिजिट में लग जाता है। इसी हिसाब से ये फार्मूला चल रहा है। अभी तक इसमें सिंगल जो डिजिट है वो नहीं टूटा है। उम्मीद है कि Shahid bhai का ये फार्मूला भाइयों को सिंगल डिजिट वाला अच्छा लगेगा। और आने वाले ड्रा के लिए भी इसमें कौन सा वो सिंगल डिजिट है वो भी आप भाइयों को बताऊंगा। अपना फर्स्ट अप्रैल को जो Thailand lottery का ड्रा होने जा रहा है उसके लिए सिक्स सिफर थ्री हमने इसको मल्टीप्लाई यहाँ पे करना है, डबल टू डबल फोर यानी बाईस चवालीस इसका कोड है, बराबर हमने इसको चार यानी फोर बराबर हमने करने हैं। One two three and four. Four बराबर करने पे यहाँ पे हमने थ्री डिजिट पहले वाले छोड़ यहाँ पे दो डिजिट पहले वाले छोड़ देने हैं, यानी टू एंड नाइन का डिजिट छोड़ के अपना जो थर्ड डिजिट है कैलकुलेटर में वो यहाँ पे सिंगल डिजिट था, फिर से सिक्स का, यहाँ पे सिक्स का सिंगल डिजिट था। अभी जो सेट आता है वो सेट आता है सिक्स टू सिक्स का 3up set आता है। तो यहाँ से फोर्थ ड्रा पे यानी चौथे ड्रा पे अपना सिक्स का जो डिजिट है ये पास हो जाता है, छः का डिजिट ये अपना ओपन डिजिट में भी लग जाता है और लास्ट वाले डिजिट में भी लग जाता है, यानी एक ही डिजिट था लेकिन लास्ट में भी लगा और मतलब ओपन डिजिट में भी लगा। तो उम्मीद है कि Shahid bhai का फार्मूला भाइयों को अच्छा लगा होगा सिंगल डिजिट वाला। चार ड्रा हो गए, इसी हिसाब से इसमें सिंगल एक ही डिजिट चल रहा है जो अपना 3up में आ जाता है। यहाँ पे देखें जो तीसरा डिजिट होता है वही अपना पास होता आ रहा है। फिर आगे चल के मैं आप भाइयों को 3up direct set वाला भी फार्मूला दिखाऊंगा, जिसमें जो सेट होते हैं 3up के दो सेट बनते हैं, उसमें सेट अपना 3up का पास होता आ रहा है। तो अभी बिना किसी देर के मैं आप भाइयों को यही फार्मूला आने वाले ड्रा के लिए दिखाता हूँ कि आने वाले ड्रा के लिए इसमें कौन सा वो सिंगल डिजिट है अपने पास। सिक्स टू सिक्स मल्टीप्लाई इसको करना है, डबल टू डबल फोर इसका कोड है, बराबर हमने इसको चार यानी फोर बराबर करने हैं। One two three and four. Four बराबर करने पे दो डिजिट पहले वाले छोड़ देने। अब आने वाले ड्रा के लिए जो इसमें डिजिट है वो सिंगल अपने पास डिजिट है इसमें फोर का, ये अपने पास सिंगल डिजिट है आने वाले ड्रा के लिए फोर का डिजिट ये 3up में आ सकता है। बहुत ही अच्छा ये फार्मूला है अपना जो ड्रा होगा एक चार दो हज़ार चौबीस को ड्रा होने जा रहा है। इसके लिए सिंगल अपना जो डिजिट है वो फोर का डिजिट है, ये अपना 3up में आ सकता है, मिडल में भी आ सकता है, लास्ट में भी आ सकता है और ओपन डिजिट में भी आ सकता है। ज़्यादातर तो ये ओपन डिजिट में चल रहा है। यहाँ पे तीन का डिजिट था ये ओपन डिजिट में लगा, उसके बाद सिक्स का डिजिट था ये ओपन में लगा, उसके बाद फिर से सिक्स सिक्स का जो डिजिट था ये ओपन डिजिट में लग गया। तो अभी आने वाले ड्रा के लिए ओपन डिजिट फोर का आ सकता है, लेकिन मिडल में भी आ सकता है और लास्ट में भी आ सकता है। अभी बिना किसी देर के मैं आप भाइयों को अपना अगला फार्मूला दिखाता हूँ जिसमें सिंगल सेट होता है 3up का। दो फार्मूले हैं, दोनों फार्मूलों में से सिंगल सेट अपना 3up का डायरेक्ट ही पास होता आ रहा है। तो वीडियो को लाइक भी करना है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी ज़रूर कर लें।
तो अपना फार्मूला ये 3 अप सेट वाला कुछ इस तरह है, सिक्स सिफर थ्री मल्टीप्लाई इसको करना है। इसका यहाँ पे जो कोड है वो कोड है यहाँ पे seventy two and seventy four and सिफर सेवन, ये कोड है इसका। हमने बराबर यहाँ पे इसको एक बराबर करना है। एक बराबर कर, करने पे फार्मूला एक और से देखिएगा, इसमें डायरेक्ट ही 3 अप का सेट होता है। सिक्स सिफर three multiply seventy two seventy four and सिफर सेवन बराबर वन करना है। वन बराबर करने पे थ्री डिजिट पहले वाले छोड़ देने हैं, तीन डिजिट पहले वाले छोड़ देने हैं। यहाँ पे बीच में आप भाई देखेंगे सिक्स टू सिक्स डायरेक्ट ही अपना इसमें जो सेट है 3 अप का वो सिक्स टू सिक्स का 3 अप का सेट यहाँ से डायरेक्ट ही पास हो जाता है। ये फार्मूला एक ड्रा पास है, दूसरे ड्रा पे इसी जगह से अगर सिंगल अपना सेट पास हो जाता है तो कौन सा सिंगल सेट है वो भी आप भाइयों को बता देता हूँ आने वाले ड्रा के लिए। तो जल्दी से वीडियो को आप भाई ने लाइक भी करना है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी ज़रूर कर लें। सिक्स टू सिक्स मल्टीप्लाई इसको करना है हमने seventy two seventy four and सिफर सेवन, ये इसका कोड है, बराबर हमने इसको एक बराबर करना है। तो आने वाले ड्रा के लिए हम देखते हैं इसमें कौन सा वो सेट है। सिक्स टू सिक्स हमने इसको मल्टीप्लाई करना है, seventy two M sorry seventy हमने टू में लाना था, हमने यहाँ पे जो है सेवेंटी फोर ही लिख दिया। Six two six multiply, am sorry थोड़ा सा कैलकुलेटर का चक्कर है। Six two six multiply seventy two seventy four सिफर सेवन बराबर वन करना है। वन बराबर करने पे हमने यहाँ पे थ्री डिजिट पहले वाले छोड़ देने। आने वाले ड्रा के लिए इसमें जो सेट है 3 अप का वो सेट है थ्री फाइव सिक्स, ये सिंगल सेट है 3 अप का आने वाले ड्रा के लिए। इस फार्मूले में ये सिंगल सेट निकल रहा है। फिर अभी मैं आप भाइयों को अपना दूसरा फार्मूला भी दिखाता हूँ जिसमें एक और भी सेट होता है, वो भी 3 अप सेट का फार्मूला है। उसमें भी मतलब जो 3 अप का सेट है सिंगल ही चल रहा है, वो गौर से देखिएगा, उसका कोड अलग है। तो सिक्स सिफर थ्री मल्टीप्लाई इसको करना है। इसका यहाँ पे जो कोड है वो डिफरेंट यानी अलग कोड है इसका, ninety five and ninety five and eighty यानी अस्सी, और बराबर इसको एक बराबर करना है। इसमें भी सिंगल सेट होता है 3 अप का, गौर से देखिएगा, सिक्स सिफर three multiply ninety five ninety five and eighty यानी अस्सी बराबर वन करना है। वन बराबर करने पे उसी तरह हमने तीन डिजिट पहले वाले छोड़ देने हैं, सिक्स टू सिक्स, यहाँ पे भी बीच में सीधे अपना सेट जो 3 अप का है वो पास हो जाता है। तो बहुत ये दोनों ही फार्मूले बहुत अच्छे हैं, इसमें डायरेक्ट ही 3 अप के सेट जो हैं पास होते आ रहे हैं। अब आने वाले ड्रा के लिए इस फार्मूले में हम देखते हैं कौन सा वो सेट है 3 अप का। तीन डिजिट पहले वाले छोड़ देने, बीच में आप भाई देखेंगे सिक्स टू सिक्स डायरेक्ट ही सेट अपना 3 अप का पास हो गया। ये अपना आखिरी फार्मूला है, गौर से देखिएगा।
कि अब इसमें कौन सा वो सिंगल सेट है 3up का। सिक्स टू सिक्स मल्टी मल्टीप्लाई इसको करना है ninety five and ninety five and eighty यानी अस्सी बराबर इसको एक बराबर करना है। गौर से देखिएगा। अब हम देखते हैं इसमें कौन सा वो सेट है सिंगल 3up का। Six two six multiply ninety five ninety five and eighty बराबर इसको एक बराबर करना है। एक बराबर करने पे तीन डिजिट पहले वाले छोड़ देने। अब वहाँ पे जो सेट है 3up का वो सिक्स नाइन सेवन का 3up set है। ये दोनों ही सेट बहुत अच्छे हैं 3up के। मैंने दो सेट आने आज की इस वीडियो में आप भाइयों को बताए हैं, जिसमें थ्री फाइव सिक्स का सेट है एंड सिक्स नाइन सेवन का सेट है। ये दो सेट हैं 3up के। इसमें जो पेयर है उसमें पेयर है थर्टी फाइव का एंड सिक्सटी नाइन का। ये दो पेयर हैं, इनको भी आप प्ले कर सकते हैं। अगर Shahid bhai का 3up set वाला फार्मूला अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाजमी लाइक भी कर लेना है और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें। आने वाले ड्रा के लिए सिंगल अपना जो डिजिट है ये फोर का सिंगल डिजिट है, ये 3up में आ सकता है। बाकी यहाँ से अगर कोई सेट टूट भी सकता है तो ये सिंगल डिजिट फोर का नहीं टूटेगा। अगर फोर का डिजिट टूट भी जाता है तो हो सकता है इन दो सेट में से 3up का सेट आ जाए, क्योंकि फार्मूला देना मेरा काम है, आगे सब है नसीब की बात। लेकिन Shahid bhai की कोशिश और मेहनत आप भाइयों के लिए होती है, इंशाअल्लाह अल्लाह को मंजूर होगा तो इन फार्मूलों में से कोई ना कोई फार्मूला अपना ज़रूर पास हो जाएगा। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक भी करना है और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।